बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं में भाषा ज्ञान रूपी प्रश्न देखेंगे। इसके पहले हमने राजा कट्टबोमन के माध्यम से जो पाठ देखा था, जो कभी नहीं झुके, इस पाठ के मौखिक लिखित प्रश्न, शब्दार्थों का ज्ञान लेने के बाद हम भाषा ज्ञान की ओर बढ़ते हैं। जैसे पन्ना नंबर चौरानवे पे भाषा ज्ञान, इन शब्दों के हिंदी रूप लिखे। गिरफ्तार, बंदी बनाना, बागी, विद्रोही, माफी, क्षमा, लगान, कर, तख्त, रियासत, शर्म, लज्जा, सजा, शिक्षा, मोल, कीमत। इस तरह से इन शब्दों के हिंदी रूप हम अच्छी तरह से लिख सकते हैं। मोल, कीमती, अमूल्य, सजा, शिक्षा, शर्म, लज्जा, तख्त, रियासत, लगान, कर, माफी, क्षमा, बागी, विद्रोही, गिरफ्तार, बंदी। आगे पन्ना नंबर पिचानवे पे नीचे दिए गए शब्द सुनने और लिखने में एक समान लगते हैं, पर इनके अर्थ भिन्न है। अर्थ समझकर वाक्य बनाए। जंग, लड़ाई। भारत ने पाकिस्तान को लड़ाई में मात दी। जंग, लोहे पर चमने जमने वाला अंश। लोहे की जो वस्तु होती है उनके ऊपर हमेशा पानी गिरने के बाद जंग चढ़ता है। बलि, बहादुर, बलि, बलिदान। राजा बहादुर धोखेबाज था। बलि, बलिदान। कट्टबोमन की बात सही होने पर भी उन्हें अपने प्राणों का बलिदान देना पड़ा। सजा, सजाना। मैंने बैलों को सजाया। सजा, दंड। शिक्षक ने मुझे सजा दी, दंड किया। क, वी तथा स्व उपसर्ग लगाकर शब्द बनाए। विदेशी, स्वतंत्र, विद्रोह, विज्ञान विज्ञान, विदेश, स्वाधीन, स्वभाव और विजय। ख, इक प्रत्यय लगने से शब्द के पहले वर्ण में परिवर्तन हो जाता है, जैसे मास से मासिक, दिन से दैनिक और उद्योग से औद्योगिक। अब नियमानुसार इस तालिका में दिए शब्दों के साथ इक प्रत्यय लगाकर शब्द बनाएं। मेक वर्ड्स यूजिंग इक यानी सफिक्स अ, आ, का, आ। वर्ष वार्षिक, इतिहास ऐतिहासिक, उद्योग औद्योगिक, सप्ताह साप्ताहिक, तर्क वितर्क, समाज सामाजिक, नाव नाविक, मास मासिक, दिन दैनिक, विज्ञान वैज्ञानिक, नीति नैतिक, वेद वेदांतिक, देह दैहिक दैहिक, उद्योग औद्योगिक, पुराण पौराणिक, भूत भौतिक, उपदेश उपदेशात्मक उपदेशी, उपन्यास उपन्यासिक, भूगोल भौगोलिक आदि शब्दों में अ, आ, का, आ, ई ई, ए ए, का, ए, उ ऊ, का सफिक्स यानी प्रत्यय लगने के बाद जो शब्द बनते हैं इसका अध्ययन किया। पन्ना नंबर छियानवे पे 96 इन शब्दों के विलोम शब्द लिखे। कायर बहादुर, स्वाधीन पराधीन, सुविधा असुविधा, देश प्रेमी बागी, देशद्रोही, न्याय अन्याय, शांति अशांति, अनिश्चित निश्चित, गुलामी आज़ादी। दिए गए सामासिक शब्दों का विग्रह कर समास का नाम लिखे। विश्वासघात विश्वास का घात तत्पुरुष। देशभक्ति देश के लिए भक्ति तद्भव। भारतवासी भारत का वासी तत्पुरुष। जन्मसिद्ध जन्म से सिद्ध तद्भव। देशद्रोही देश का द्रोही तत्पुरुष। पराधीन दूसरों के दूसरों के अधीन, तद्भव। इस तरह से दिए गए सामासिक शब्दों का विग्रह कर हम आसानी से समास लिख सकते हैं। बहादुर अंग्रेज ऐसी बात मुंह से निकालते हुए शर्म नहीं आती? युद्ध में से जिसे तुम जीत नहीं सके उसे धोखे से गिरफ्तार करवाया। ऊपर लिखे कथन में दोहरा अवतरण चिन्ह, उद्गारवाचक चिन्ह, प्रश्नार्थक चिन्ह, अल्प विराम, पूर्ण विराम, इन विराम चिन्हों का प्रयोग किया गया है। विराम का अर्थ है रुकना। नीचे कुछ प्रचलित विराम चिन्हों के नाम दिए गए हैं, उनके सामने विराम चिन्ह लगाए। जैसे यहाँ पर अल्प विराम, उसके बाद निर्देशक चिन्ह, पूर्ण विराम, उसके बाद विस्मयादि बोधक, उसके बाद योजक चिन्ह, प्रश्नबोधक चिन्ह, कोष्टक चिन्ह, उद्धरण चिन्ह। इस तरह से हम अच्छी तरह से चिन्हों को लिख सकते हैं। सातवां प्रश्न, निम्नलिखित मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करें। ठहाका मारना, जोर से हंसना। खुद को बहादुर समझकर राजा बहादुर जोर से हंसा। डींग हाँकना, अपनी ही बात कहे जाना। मैं हमेशा अपनी बात कहे जाता हूँ। लोहे के चने चबाना, कठिन परिश्रम करना। लोग हमेशा लोहे के चने चबाने का प्रयास करते हैं। आगे काम तमाम करना, काम को अंजाम देना, काम पूरा करना। मैंने लिखने का काम पूरा किया। फूट डालना, भेद करना। दो दोस्तों के बीच भेद करना बुरी बात है। इस तरह से आज हमने जो पाठ था, जो कभी नहीं झुके, इस पाठ के शब्दार्थ, मौखिक लिखित प्रश्न, भाषा ज्ञान के प्रश्न तथा सोचे और बताए आदि के बारे में जानकारी ली। यहाँ पर रुकते हैं हम। और हाँ, एक सूचना है आपके लिए, 21 तारीख को हमारी यूनिट टेस्ट फोर है। बराबर एक बजे प्रश्न पत्र आपको दिया जाएगा और तीन बजे तक प्रश्न पत्रिका लिखकर मुझे व्हाट्सएप के जरिए सेंड करनी है और हार्ड कॉपी अपने पास संभाल के रखनी है। और आज तक के जितने भी होमवर्क पाठ हुए हैं हमारे, उन्हीं सभी के होमवर्क रूपी प्रश्न लिखकर मुझे व्हाट्सएप के जरिए सेंड करें। यहाँ पर रुकते हैं हम, धन्यवाद।